Hi friends, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. आज हम बात करने वाले हैं Meenakshi Sundareshwar की, और यहाँ पर आपको तमिलियन कल्चर बहुत ही ब्यूटीफुली पिरो के दिखाया जाएगा, जैसे यहाँ पर गेंदा फूल हो, चाहे इनका मैरिज का अरेंजमेंट हो, चाहे इनकी गांजे बड़ी साड़ीज़ हो, चाहे वो ट्रेडिशनल तरीके के इनका अटायर हो, चाहे वो इवन मंगलसूत्र हो, आपको बहुत बढ़िया तरीके से दिखेगा। In fact I am very happy to see कि जिस तरीके से sanya malhotra ने और अभिमन्यु दसानी ने जिस तरीके से इस कल्चर को भी निभाया है, वो काफ़ी अच्छा लगा। उसके बारे में दो सेकंड के लिए बात करते फिर मूवी के ऊपर आते। इन लोगों ने एक जो ब्लेंड लेके आए हैं ना तहजीब का, अपने कल्चर का, तमिलियन कल्चर का, yet respecting their elders and customs, but they are very modern at the same time in their thinking. I like the way Sanya has evolved as an actress, और उन्होंने उसी तरीके का एक्सप्रेशन भी यहाँ पर दिया है, जहाँ पर वो एक ऐसी लड़की है जहाँ कस्टम रिवाजों को वो पूरी मान्यता देती हैं, एल्डर्स की रिस्पेक्ट करती हैं, बट उसकी खुद की भी कुछ इंडिविजुअलिटी है, वो कुछ कर गुजरना चाहती है। She is a thinker, she wants to make her own decision, she has a certain set of expectation from her partner, which which includes a certain kind of attention, and at the same time she is caring, और at the same time she believes that she is an equal partner to the family success. तो फैमिली सक्सेस के हस्बैंड वाइफ सक्सेसफुल हो रहे हैं तो उसका भी कुछ कंट्रीब्यूशन है। Has to make certain sacrifices, interim sacrifices, she is okay to do that. तो काफ़ी ब्लेंड सा मुझे लगा। और ये भी मुझे दिखा कि वो अपनी जो इच्छाएं हैं, चाहे वो सेक्सुअल इन नेचर भी हो थोड़ी सी, उसको भी कैसे एक्सप्रेस कर देती है। यहाँ पर अभिमन्यु की भी मैं बात करूँगा, वो भी काफ़ी बेहतरीन एक्टर है। इनका जो पहले जो मूवी आई थी वहाँ तो मैं इसका फ़ैन ही हो गया था, because मर्द को दर्द नहीं होता, अगर आपने नहीं देखी है, वसंत बाला ने ये बनाई थी, ये कल्ट मूवी मैं बहुत बारी बोल चुका हूँ अपने वीडियोज़ में, आप उसको देखिए, बहुत बेहतरीन है। यहाँ पर मूवी में वापस आते हैं कि Meenakshi Sundareshwar में आपको क्या दिखेगा, बियॉन्ड बहुत अच्छे सीनिक एनवायरनमेंट ऑफ मदुराई और बैंगलोर को भी बहुत अच्छे तरीके से दिखाया गया है। यहाँ पर आपको दिखेगा कि एक कपल है जिसकी शादी उनकी मर्जी से तो नहीं हुई है, but they still try to find love with each other. उनका लव ठीक चल रहा होता है, और जो एक्सप्लोरेशन होती है एक दूसरे के लिए, एक दूसरे के लिए लव, वो छोटे छोटे मोमेंट्स होते हैं when you are coming together और just trying to hold somebody's hand, उस तरीके की जो चीज़ें होती हैं ना, वो काफ़ी क्यूट सी आपको लगेंगी। और जो उनके आपस के बातें भी हैं, आपको लगेगा कि एक क्रूड लव है, तो आपको स्माइल लेके आएगा, आपको काफ़ी बढ़िया लगेगा। और फिर आप देखोगे किस तरीके से जो हीरो है उसको बैंगलोर जाना पड़ता है, because his passion lies in coding, उसको कोडिंग करनी है और उसको ऐसा लगता है कि यहीं पर उसका दिल लगता है और उसको अपना फैमिली बिजनेस जो साड़ी वाड़ी का दिखाया गया वो नहीं करना है। तो जब वो वहाँ जाता है, वो क्या एक्सप्लोर करता है, क्या वो एक अलग इंडिविजुअल बन जाता है, because this is the first time he is moving out of the house, so he is exploring much more, he is becoming competitive. उसके आसपास का एनवायरनमेंट कॉम्पिटिटिव हो रहा है, उसका बॉस भी खड़ूस दिखाते हैं यहाँ पर, जिसको सिर्फ सिंगल्स के साथ ही काम करना है, जो I think modern city के अंदर एक थोड़ा सा पिछड़ी हुई सोच वाले आदमी रखना वो मुझे थोड़ा अजीब लगा। बट हैविंग सेड that, वो ये भी दिखाया है एक इंडिया का रूप कि जहाँ पर everybody has become so competitive and they are just in the rat race that everybody wants to win. And how do people win? They will only win by crossing over each other. एक दूसरे को कुचलते हुए ही आप आगे जाओगे, जो बोला जाता है वो यहाँ पर एकदम ट्रू होता है, क्योंकि हिंदुस्तान में इतनी पॉपुलेशन है, इतना टैलेंट है, जब तक आप हज़ारों घंटे नहीं दे दोगे चौबीस घंटे में से भी, तब तक अब आगे बढ़ने की आपकी कोई उम्मीद कम रह जाती है। ये कॉम्पिटिटिवनेस यहाँ पर अच्छे तरीके से एक्सप्लोर करेगी। अब आपको मूवी में ये एक्सप्लोर करना होता है कि ये जो उनका लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, क्या वो रह पाता है, टिक पाता है, क्या ये दो इंडिविजुअल फाइनली ये एक्सप्लोर करते हैं कि दोनों इंडिविजुअली अलग हैं। अब शादी तो हो गई थी, लव भी था, लेकिन जब ये अलग अलग गए तो इनको रियलाइज़ हुआ कि these are individually very very different people and therefore they should go different ways और they find a middle path of being together. यही सब चीज़ें आपको एक्सप्लोर करनी होती है। म्यूज़िक बहुत ज़्यादा पावरफुल है, कॉस्ट्यूम्स बहुत ज़बरदस्त हैं, camera work from a production quality perspective is very very good. बीच बीच में थोड़ी सी बोरिंग हो जाती है, मैं आपको बता देता हूँ। स्पेसिफिकली जो बैंगलोर का पार्ट है वो थोड़ा सा जारिंग हो जाता है, क्योंकि आपका uh, जो फोकस है वो थोड़ा सा uh, बोल सकता हूँ रिश्तेदारों पे ज़्यादा चला जाता है। फिर वो uh, इसकी साइड पे, साना की साइड पे उसके रिश्तेदार कुछ ना कुछ ताना मार रहे हैं, तो थोड़ा पुराने स्टाइल का हो जाता है। फिर इस साइड पे you see Abhimanyu struggling with his job, right, and the mindset specifically, तो वो कैसे होता है, तो खींचातनी थोड़ी सी शुरू हो जाती है। फिर ये दोनों मिलते भी हैं बीच में, और मिलने के बाद ये एक दूसरे के बारे में क्या एक्सप्लोर करते हैं, ये सब चीज़ें इसके अंदर चलती रहती हैं। तो ओवरऑल बेसिस मैं बोलूँगा it's a it's a movie that lot of people would relate to. People uh, who are in love and their partners are basically working in some other city, they will relate to it. Uh, they will understand how small problems can become bigger problems, because what happens in a relationship is that if you are deprived of a, वो बोलते हैं ना थोड़ा सा attention, so what happens is that वो छोटी सी चीज़ भी बुरी लग जाती है आपको। ये उसी तरीके की चीज़ें हैं और इंडिविजुअलिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस्ड है कि हस्बैंड हो चाहे वाइफ हो, उसकी अपनी भी एक इंडिविजुअलिटी है and you should try to find your own purpose as well. And when you find purpose तो आपको दूसरे के ऊपर इतना ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। uh, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ टाइम पास करने के लिए, बट हाँ, मतलब रिलेशनशिप में और एक डायमेंशन आ जाता है कि आप सिर्फ अपने पार्टनर की तरफ ही नहीं देख रहे, सिर्फ वही आपका टाइम पास नहीं है, आपके पास अपना कुछ करने के लिए भी है। तो I think वो थोड़ा सा मैसेज यहाँ पर ये भी है और वो राइटफुली यूज़ भी हुआ है। The driving force to find that one is a is a female protagonist, which is good, and she has done a very good job Sanya Malhotra ने, because आज की डेट में हम चाहते हैं कि जो इंडियन वुमेन है वो आगे बढ़े, अपनी इंडिविजुअल पहचान बनाएं और वो मेन से कुछ अलग नहीं है। और एक जो होता है ना कि आदमी काम करेगा औरत काम करेगी, ऐसा वाला जो सिनेरियो वो इंडिया में मेरे ख्याल से ख़त्म होता जा रहा है। It is the household income that we should be talking about, it is the household progress we should talk about, it is the people in the house who are going together and working so that the household can progress, उस तरीके का जो माइंडसेट है वो आना शुरू हो जाता है। और साथ ही साथ में जो पुरानी धारणाएं हैं, कुछ अच्छी हैं और कुछ बुरी हैं, जो नैगिंग वाली हैं अननेसेसरी, उनको चले जाना चाहिए, और कुछ ऐसी धारणाएं हैं जो रिटेन हो जानी चाहिए, क्योंकि वो हमारा कल्चर है, वो हमारी सभ्यता है, राइट। मैं हमेशा बोलता हूँ भगवान के बारे में भी कि भगवान की पूजा आरती करने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भगवान ने आपको टीचिंग क्या दी है। अगर आप दिन में चार बार ही भी भगवान का नाम लेते हैं, लेकिन आप जो उन्होंने बोला है उसको प्रीच नहीं करते, यानी उसको इम्प्लीमेंट नहीं करते, तो उस पूजा का, उस आरती का, उस अरदास का, जो भी आप वर्ड देना चाहें इसको, प्रेयर का कोई फ़ायदा होता नहीं है। <laughs> तो ये मेरा मानना है पर्सनली। तो उनकी टीचिंग अगर आप इम्प्लीमेंट कर देते हो तो नथिंग लाइक it. तो ऐसे ही कुछ ओवरऑल बेसिस पे ये मूवी है, रोमांटिक सी मूवी है, मुझे ठीक ठाक लगी, nothing great about it, but yet the blend of old and new, old customs and new, uh, retaining certain values from the old system and yet being very very modern at the same time, ये चीज़ मुझे इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगी, जिसके लिए मैं इसको अच्छे खासे नंबर देता हूँ। म्यूज़िक बहुत दमदार है, एक पार्टी सॉन्ग भी है जो कि बहुत बढ़िया है, वो काफ़ी अच्छा लगा। विजुअली ये काफ़ी अच्छी बनी है, प्रोडक्शन क्वालिटी बहुत बेहतरीन है, no doubt. And Sanya Malhotra की एक्टिंग इस तरीके की हो चुकी है कि आप ये बोल सकते हैं कि यार क्या इंडस्ट्री थोड़ी बायसेस है दिखा रही है कि इनके तरफ, क्योंकि she is real she is really a very fine actress. बहुत सी एक्ट्रेसेस से अच्छा काम करती है, वर्सेटाइल है, she looks very very beautiful. And Abhimanyu Dassani के बारे में ये बोलूँगा, is a long way to go, he is very natural, he is very subtle. बहुत सी बारी ऐसा लगता है कि यार ये तो ज़बरदस्त एक्शन भी कर लेता है, जो वसन बाला की मैंने मूवी के बारे में आपको बताया। और यहाँ पर वो बहुत ही जैसे कहते हैं ना, एक गुड बॉय थ्रू आउट है, बट एक नॉटीनेस भी है अंदर, वो जो नॉटीनेस का स्पार्क अचानक से वो लेके आ जाता है। He show he has shown lot of variation in his acting, तो वो काफ़ी अच्छा था। मेरी तरफ से इसका मूवी शूवी स्कोर रहेगा B plus. It's a good watch, it's a fam it's not exactly a family movie, क्योंकि बीच में कुछ एक दो सीन आते हैं जो कि आप फैमिली के साथ थोड़े से ऑकवर्ड लगेंगे आपको, अगर आप uh, थोड़े से कंजर्वेटिव फैमिली से आते हैं, but otherwise it is good. अब ये समझ सकते हो कि यार तमिलियन एनवायरनमेंट में थोड़ा सा अगर नॉटीनेस डाली है तो थोड़ा सा शायद लोग अवेयर हो चुके हैं इन सब चीज़ों को लेके, मुझे ऐसा लगता है। But if you are if your family is too conservative then don't watch it, watch it with your partner और अलोन। ठीक है जी, चलो मिलते हैं फिर एक और Review एक और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe the channel. Bye bye.